नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे ABO blood group system और rh blood group system के बारे में। उसके बाद हम लोग अगली वीडियो में जानेंगे कि कौन किसको ब्लड दे सकता है और कौन किससे ब्लड ले सकता है, यानी कि blood banking के जितने भी टॉपिक है उन सभी टॉपिक के ऊपर हम लोग अलग अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। Friends, अब तक जो है 43 टाइप के blood group system का खोज हो चुका है। तो इन 43 टाइप के blood group system में 300 टाइप के एंटीजन का भी खोज हो चुका है, यानी कि जितने एंटीजन होगा उतने ही टाइप का हमारा blood group भी होता है। तो सबसे पहला जो blood group है वो हमारा ABO blood group system है, जिसका खोज जो है कार्ल लैंडस्टीनर ने उन्नीस सौ ईस्वी में किया था, जो कि एक ऑस्ट्रेलिया के साइंटिस्ट थे। तो उसको इस काम के लिए जो है 1930 में नोबेल प्राइज़ भी मिला था। तो उसके बाद कई और भी blood group system का खोज हुआ, जैसे आपका आर एच हो गया, केल हो गया, डफी हो गया, किड हो गया, गोल्डन हो गया, बॉम्बे blood group, तो सारे जो है बाद में खोज हुआ। तो blood group जो है चार टाइप के होते हैं। तो किसी व्यक्ति का टाइप ए होगा, किसी का टाइप बी होगा, किसी का टाइप ए बी होगा और किसी का टाइप ओ हो सकता है। यानी कि इन चार टाइप के ही जो है लोग होते हैं blood group वाले मैक्सिमम लोग। बाकी जो है और भी जितने भी blood group system है वो बहुत ही रेयर ही होता है। किसी भी व्यक्ति का blood group कौन सा होगा ये डिपेंड्स करता है उसके ABO एंटीजन्स पे, यानी कि ABO एंटीजन्स एक प्रकार का ऐसा एंटीजन्स होता है जो है आरबीसी के सरफेस पे मौजूद होता है और blood group के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ये जो एंटीजन्स होता है वो हमें अपने पेरेंट्स से जेनेटिकली हमें नेचुरली हमें पेरेंट्स से मिलता है। तो यही एंटीजन्स होता है ए और बी रिस्पॉन्सिबल होता है blood group के लिए। उसके बाद सेम जो है उसके अपोजिट दो एंटीबॉडी भी होता है, जिसको एंटी ए और एंटी बी बोलते हैं। तो ये सीरम में मौजूद होता है। तो अगर जो एंटीजन्स होगा उसके अपोजिट जो है उसके ब्लड में जो है वो एंटीबॉडी होगा। अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति का जो है एंटीजन ए है उसके आरबीसी के सरफेस पे, तो उसके अपोजिट जो है एंटी बी होगा, उसमें एंटीबॉडी। तो हम लोग देखते हैं। तो अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति का blood group ए है, तो ए अगर blood group होगा तो उसके आरबीसी के सरफेस पे जो है एंटीजन ए होगा। और उसके प्रकार से जो है अगर किसी व्यक्ति का blood group बी है तो उसके आरबीसी के सरफेस पे जो है बी एंटीजन्स होगा। अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति का blood group ए बी है तो उसका जो आरबीसी के सरफेस पे जो है दोनों एंटीजन्स मौजूद होगा, ए बी होगा और बी भी होगा। अगर किसी व्यक्ति का blood group ओ है तो उसमें जो है किसी भी प्रकार का कोई एंटीजन्स मौजूद नहीं होता। तो इसको आप इस तरह से भी समझ सकते हैं कि अगर किसी व्यक्ति के आरबीसी के सरफेस पे अगर ए एंटीजन्स होता है तो उसका blood group ए होगा। अगर किसी व्यक्ति के सरफेस आरबीसी के सरफेस पे अगर बी एंटीजन होगा तो उसका blood group बी होगा। यदि दोनों ही एंटीजन्स होगा तो blood group ए बी होगा, और यदि कोई भी एंटीजन्स नहीं होगा तो blood group ओ होता है। तो उसी प्रकार से अपोजिट जो है एंटीबॉडी भी होता है। अगर एंटीजन्स ए होगा तो उसका जो अगेंस्ट जो होता है एंटीबॉडी होता है वो बी होगा, यानी कि ए एंटीजन्स के साथ ए एंटीबॉडी नहीं होगा क्योंकि दोनों एग्लूटिनेशन हो सकता है तो रिएक्शन कर जाएगा। तो ए एंटीजन्स वाले में जो है वो एंटीबॉडी बी होता है और बी एंटीजन्स होगा तो एंटीबॉडी जो है ए होगा। और यदि दोनों ही एंटीजन्स मौजूद होता है आरबीसी के सरफेस पे तो उसमें कोई भी एंटीबॉडी नहीं होता है। सेम उसी प्रकार से अगर कोई सा भी एंटीजन्स नहीं होगा तो जो है दोनों ही टाइप के उसके सीरम में जो है एंटीबॉडी होगा। तो सबसे ज़्यादा जो लोग होते हैं वो आपका ओ blood group वाले जो लोग होते हैं वो इंडिया में सबसे ज़्यादा होते हैं। अड़तीस प्रतिशत लोग जो है A blood group sorry O blood group वाले होते हैं। उसके बाद जो ए blood group वाले लोग होते हैं वो बाईस प्रतिशत होते हैं और बी blood group वाले जो है वो बत्तीस प्रतिशत होते हैं और ए बी blood group वाले जो है सबसे कम होते हैं, वो आठ प्रतिशत ही लोग होते हैं जो है ए बी blood group वाले व्यक्ति। किसी भी व्यक्ति को ब्लड चढ़ाने से पहले जो है blood group ज़रूर मैच किया जाता है, इसलिए कि उसके बॉडी में जो है कोई एग्लूटिनेशन रिएक्शन ना हो, क्योंकि ए का ए का ब्लड अगर बी में दे दिया जाए और बी का ब्लड यदि ए में दे दिया जाए तो एक दूसरे का एंटीबॉडी एंटीजन से रिएक्शन करके जो है उसमें हीमोलाइसिस आरबीसी जो है वो डैमेज हो सकता है, तो हेल्थ हेल्थ प्रॉब्लम हो सकती है। तो इन्हीं सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए जो है ब्लड चढ़ाने से पहले जो है blood group मैच किया जाता है एक दूसरे का, और यदि मैच करता है तभी जो है किसी व्यक्ति को ब्लड चढ़ाया जाता है। तो ये ABO एंटीजन्स और ABO एंटीबॉडी जो होता है वो जेनेटिकली हमें अपने मदर फादर से मिलता है, यानी कि जो मदर फादर का blood group होगा वही जो है बच्चों में डिसाइडिंग फैक्टर होता है कि कौन सा blood group बच्चों में होगा। तो जो मदर फादर का जीन होगा वही उसके बच्चों में वो जीन ट्रांसफ़र हो जाता है और वही जो है blood group डिसाइड करता है। तो अब हम लोग rh factor के बारे में जानते हैं। तो rh factor को जो है रीसस blood group system भी बोला जाता है या rh blood group system भी बोला जाता है। तो इसका जो खोज है वो कार्ल लैंडस्टीनर और वीनर ने जो है उन्नीस सौ चालीस ईस्वी में किया था। तो ये जो rh factor होता है ये डिपेंड्स डिसाइड करता है कि हमारा blood group जो है पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा। तो यही आर एच जो एंटीजन्स होता है, जो rh factor जिसको हम बोलते हैं, तो ये डिसाइड करता है कि हमारा blood group पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा। तो जो ABO blood group system था ये डिसाइड किया था कि जो हमारा blood group कौन सा होगा, ए होगा या बी होगा या ए बी होगा और ओ होगा। लेकिन जो rh factor होता है ये डिसाइड करता है कि जो हमारा blood group पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा। तो पांच टाइप के जो है आर एच एंटीजन्स भी होते हैं। एक होता है कैपिटल डी, एक होता है capital E, small E, capital C और स्मॉल सी। तो लेकिन जो डी एंटीजन्स होता है, जो जिसको हम आर एच डी बोलते हैं, तो वही रिस्पॉन्सिबल होता है blood group पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा। यदि आरबीसी के सरफेस पे यानी ब्लड में आर एच एंटीजन मौजूद होता है तो blood group पॉजिटिव होगा, और यदि R H D antigens absent होगा यानी ब्लड में अगर मौजूद नहीं है आर एच एंटीजन्स, तो जो blood group होता है वो हमारा नेगेटिव blood group होता है। तो सिर्फ पाँच प्रतिशत ही लोग होते हैं जिसका blood group नेगेटिव होता है, बाकी नाइन्टी फाइव परसेंट लोगों का blood group पॉजिटिव ही होता है, यानी कि नाइन्टी फाइव परसेंट लोगों में आर एच एंटीजन मौजूद होता है और सिर्फ पाँच प्रतिशत लोगों में जो आर एच एंटीजन मौजूद नहीं होता। तो जिसका blood group पॉजिटिव होता है वो सिर्फ पॉजिटिव वाले व्यक्ति को ही ब्लड दे सकता है, निगेटिव वाले को नहीं दे सकता। लेकिन वो निगेटिव वाले blood group वाले व्यक्ति से जो है ब्लड ले सकता है, और जिसका blood group नेगेटिव होगा वो सिर्फ नेगेटिव वाले व्यक्ति से ब्लड ले सकता है और लेकिन पॉजिटिव वाले व्यक्ति को जो है ब्लड दे सकता है। तो अगर किसी व्यक्ति का blood group ए है और उसमें आर एच एंटीजन प्रेजेंट है तो उसका blood group जो है ए पॉजिटिव होगा, और यदि किसी व्यक्ति का blood group ए है लेकिन उसमें आर एच एंटीजन मौजूद नहीं है उसके ब्लड में, तो उसका blood group नेगेटिव होगा। सेम उसी प्रकार से यदि blood group बी है और आर एच एंटीजन प्रेजेंट है तो blood group A B positive होगा, और यदि किसी व्यक्ति का blood group बी है और उसमें जो आर एच एंटीजन जो एबसेंट है तो blood group बी निगेटिव होगा। तो बी निगेटिव वाले जो व्यक्ति है वो निगेटिव वाले को ब्लड दे सकता है और जो पॉजिटिव वाला व्यक्ति है वो पॉजिटिव वाले को दे सकता है और निगेटिव वाले से ले भी सकता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कौन किसको ब्लड दे सकता है और कौन किससे ब्लड ले सकता है। और इसके बाद हम लोग जानेंगे कि ब्लड बैंक में कितने टाइप के एंटीकोगुलेंट यूज करते हैं और जो ब्लड देते हैं उसका क्या क्या एग्जामिनेशन करते हैं, कितना एम एल ब्लड लेते हैं, कितने दिन तक ब्लड को प्रिजर्व करके रखते हैं। और यदि अगर नेगेटिव मदर का blood group यदि नेगेटिव है, फादर का पॉजिटिव है, तो उसके बच्चों में जो है क्या blood group हो सकता है। तो सारे चीज़ें जो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।